Welcome to exam Sahpathi. और आज के वीडियो में हम junior के civics के syllabus के क्रम में जो टॉपिक था हमारा संविधान, उसके अंतर्गत हम राज्य के नीति निदेशक तत्व और मौलिक कर्तव्यों का अध्ययन करेंगे। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत पहले देखते हैं। संविधान में सरकार जो नीतियाँ बनाने के लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, सरकार को जो नीतियाँ बनाने के लिए निर्देश दिए गए हैं उन्हें ही नीति निदेशक सिद्धांत कहते हैं। यानी कि इसमें जो सरकार को किस तरह की नीति बनाई बनानी है, इस तरह की बातें इसमें दी गई हैं। राज्य नीति निदेशक सिद्धांतों का पालन करने के लिए हर संभव प्रयास करेगा, किंतु उसके लागू नहीं होने पर राज्य पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकेगा। ठीक है ना। तो अगर ये अपना जो है लागू तो करना चाहेगा, करने का प्रयास करेगा, कानून बनाएगा, लेकिन अगर लागू नहीं होता तो उसके ऊपर कोई मुकदमा नहीं कर सकता है। रा, राज्य नीति निदेशक सिद्धांत न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। ये देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। मौलिक जो आपके अधिकार है वो न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय है, लेकिन जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं ये न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। राज्य के नीति निदेशक तत्वों को सिद्ध संविधान के भाग चार में रखा गया है और ये किस कहाँ से कहाँ तक है, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। और राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, ये भी याद रखना, कई बार पूछा गया है, भाग चार में है। और ये देखिए अगला है कि राज्य के नीति निदेशक तत्व सरकार के दायित्व को निर्धारित करते हैं कि सरकार को क्या करना है। ठीक है ना, किस तरह के नियम बनाने, किस तरह की विधियाँ बनानी है, सरकार के काम को बताते हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व। यह बताता है कि सरकार को क्या करना चाहिए। ठीक, अब देखिए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के उद्देश्य क्या हैं। तो उद्देश्य इसका है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, उसके बाद आर्थिक सामाजिक लोकतंत्र की भी स्थापना करना। ठीक है ना, ये दोनों इसके उद्देश्य हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत तीन विचारधाराओं पे काम करता है, जैसे कि सामाजिक विचारधारा, गांधीवादी विचारधारा और उदारवादी विचारधारा। ठीक है, तो पहले हम इसमें जो है इसकी समाजवादी विचारधारा को देखेंगे कि इस इसमें जो नीति निर्देशक सिद्धांत है इसमें समाजवादी विचारधारा के कौन-कौन से सिद्धांत हैं। अनुच्छेद अड़तीस, ठीक है ना, सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय को बढ़ावा देना। ठीक है, सामाजिक राजनीतिक और आर्थिक और राजनीतिक न्याय को बढ़ावा दे, बढ़ावा देना ये सरकार का काम है, ये सरकार अपने तरीके से नीतियाँ बनाएंगी। अनुच्छेद उनतालीस के अंतर्गत राज्य निम्नलिखित को सुरक्षित करेगा। किस किस चीज़ को सुरक्षित करेगा राज्य, देखते हैं। तो वो जो है सामूहिक हित के लिए संसाधनों का समान वितरण, यानी कि राज्य प्रत्येक स्त्री और पुरुष को समान रूप से जीविका के साधन उपलब्ध कराने का प्रयत्न करेगा। ठीक, प्रत्येक स्त्री पुरुष को समान रूप से जीविका के साधन उपलब्ध कराने का प्रयत्न।
धन और उत्पादन के साधनों का संकेंद्रण को रोकना, यानी कि किसी एक ही जगह पे केंद्रीकृत न हो जाए, कोई जो है हर उत्पादन के सभी साधनों को अपने पास नहीं इकट्ठा कर ले, कोई धन बहुत इकट्ठा ना कर ले, तो उसको रोकना। समान कार्य के लिए समान वेतन, एक ही काम के लिए स्त्री और पुरुष दोनों को समान वेतन मिलना चाहिए। अगर teacher स्त्री है, teacher पुरुष है, तो दोनों को वेतन समान देना, दिया जाना चाहिए। बलात् श्रम से संरक्षण, ठीक है ना, मतलब कि किसी से आप बलपूर्वक कार्य नहीं करवाएंगे, अगर कोई करवा रहा है तो उसको आप रोकेंगे, तो ये सरकार का काम है। अनुच्छेद उनतालीस में देखिए, सभी के लिए समान न्याय एवं आर्थिक रूप से कमजोर या किसी अन्य प्रकार से निर्योग्य व्यक्ति को निःशुल्क विधिक सहायता। तो ये निःशुल्क विधिक सहायता और सभी के लिए समान न्याय किसमें है? अनुच्छेद उनतालीस ए में, ठीक है। निःशुल्क विधिक सहायता और समान न्याय, सभी के लिए समान न्याय, ठीक, अनुच्छेद उनतालीस ए में है। और काम पाने, लोक सहायता पाने का अधिकार क्या होता है? ये सभी nagarik अपनी योग्यता के अनुसार रोजगार व शिक्षा पा सकें, ठीक है। ये भी जो है आ, सरकार का कार्य है कि वो उस तरह से पोस्ट बनाए, उस तरह से नियम बनाए कि सबको जो है अपनी योग्यता के अनुसार कार्य मिल सके। काम की मानवोचित दशा तथा प्रसूति सहायता का आबंध, अनुच्छेद बयालीस। राज्य ऐसा प्रयत्न करेगा कि व्यक्तियों को अपने अनुकूल अवस्थाओं में ही कार्य करना पड़े, यानी कि कोई प्रतिकूल अवस्था में उसे कार्य ना करना पड़े, और स्त्रियों को प्रसूति की सहायता के लिए भी राज्य उपबंध करेगा, सरकारी अस्पतालों में और अलग तरीकों से व्यवस्थाएं बनाएगा, ठीक है। अनुच्छेद तिरालीस क्या है? निर्वाह मजदूरी, यानी कि राज्य जो है वो कानून द्वारा न्यूनतम मजदूरी को सुनिश्चित करेगा, ठीक, एक न्यूनतम मजदूरी को सुनिश्चित करेगा कि किसी काम के लिए कितनी न्यूनतम मजदूरी दी जाए। अनुच्छेद तिरालीस ए में क्या है? राज्य उचित व्यवस्थापन या अन्य प्रकार से औद्योगिक संस्था, संस्थानों में के प्रबंध में कर्मचारियों को भागीदार बनाएगा, यानी कि ये किस चीज़ को सुनिश्चित करेगा? आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करेगा कि औद्योगिक संस्थानों के प्रबंध में यानी कि मैनेजमेंट में कर्मचारियों को भी भागीदार बनाया जाए। ये राज्य का कार्य है, वो लागू करती है कि नहीं वो अलग बात है। अनुच्छेद सैंतालीस क्या है? पोषाहार, यानी कि जैसे इस समय मिड डे मील चल रहा है, इसके स्तर को बढ़ाना, ठीक है, और लोक स्वास्थ्य को सुधार करना तथा मद्य निषेध को रोका जाना, यानी कि मद्य को, मद्यपान मतलब को रोका जाना, लोक स्वास्थ्य में सुधार और पोषाहार के स्तर को बढ़ाना, ये आपका जो है सामाजिक विचारधारा थी राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की। अब देखते हैं हम लोग गांधीवादी विचारधारा क्या है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की। तो ये अनुच्छेद चालीस है, ग्राम पंचायतों का गठन बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट पूछा जाता है ग्राम पंचायतों का गठन किसमें है, तो अनुच्छेद चालीस में है।
सहकारी समितियों के गठन, संचालन और व्यावसायिक प्रबंध को बढ़ावा देना। अनुच्छेद तिरालीस बी में है कि सहकारी समितियों का बनना, उनका संचालन करना और उनका व्यावसायिक प्रबंध, इसको भी बढ़ावा देगी कौन? सरकार देगी। राज्य के अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी के शैक्षणिक और आर्थिक हितों के संरक्षण को बढ़ावा देना। तो ये जो है विभिन्न नीतियाँ और कानून बना के राज्य एस सी, एस टी और ओबीसी के शैक्षणिक और आर्थिक हितों को बढ़ावा देगी, ठीक है ना, उसका संरक्षण करेगी। अनुच्छेद अड़तालीस भी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो है गाय, बछड़ा और अन्य प्रकार के दुधारू पशुओं की हत्या पर रोक किसमें है? अनुच्छेद 48 में, और ये अनुच्छेद 40 है ग्राम पंचायतों का गठन, ठीक है ना, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे आप देखेंगे उदारवादी विचारधारा। उदारवादी विचारधारा में क्या है? समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, यानी कि सभी के लिए समान कानून। तो देश के जो सभी नागरिक हैं सबके लिए एक ही कानून हो, देश में अलग-अलग धर्म जाति वालों के लिए कोई अलग-अलग कानून ना हो, ये भी जो है कौन सुनिश्चित करेगा? सरकार सुनिश्चित करेगी। तो ये अनुच्छेद 44 भी इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद 45 में क्या था आपका? 14 वर्ष के आयु के सभी बालकों को निःशुल्क शिक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराना। अब इसको देखिए, लेकिन इसे जो है छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम दो ह-, दो हज़ार दो द्वारा मौलिक अधिकार में परिवर्तित कर दिया गया। ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में था, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा इसको मौलिक अधिकारों में बदल दिया गया, इसको मौलिक कर्तव्य में भी डाला गया है। और इसको कहाँ रखा गया है? अनुच्छेद 21 ए के अंतर्गत रखा गया है। जब अभी मौलिक अधिकार आपको पढ़ाया था तो उसमें आपको बताया था ये इम्पोर्टेंट है, तो आप ये ज़रूर याद रखेंगे कि छियासीवां संविधान संशोधन 2002 क्या है, ठीक है ना। इसमें जो है छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क जो है शिक्षा प्राप्त करने के लिए, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने के लिए दिया गया और ये अनुच्छेद 21 ए में है। अनुच्छेद 48 ए ये भी इम्पोर्टेंट है कि पर्यावरण की सुरक्षा और वन्य जीवों की रक्षा, ठीक है, पर्यावरण टॉपिक आपको पढ़ना ही है तो इसीलिए आपका अनुच्छेद 48 आपको याद रखना है। अनुच्छेद 48 ए क्या है? पर्यावरण की सुरक्षा और वन्य जीवों की रक्षा। और आपका आपका अगला अनुच्छेद उनचास, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों की सुरक्षा करना। राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों की सुरक्षा कौन करता है भाई? संस्कृति मंत्रालय तथा पुरातत्व विभाग जो है इसके लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं, यानी कि ये लोग इसकी सुरक्षा कर रहे हैं, यानी कि सरकार ने ये सब विभाग बनाए हैं इन सब के लिए। अब हम देखते हैं अनुच्छेद 50 क्या है, न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण। राज्य क्या करेगी? न्यायपालिका की स्वतंत्रता और निष्पक्षता के लिए न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण सुनिश्चित करेगा, यानी कि न्यायपालिका जो है कार्यपालिका से बिल्कुल अलग अपना एक संस्था के रूप में कार्य करेगी। इनमें इन दोनों का किसी का भी एक दूसरे में हस्तक्षेप नहीं होगा।
अनुच्छेद इक्यावन क्या है? इंपॉर्टेंट है, ये भी आप याद रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बढ़ाने का प्रस्ताव करेगा राज्य, ठीक है ना। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा अनुच्छेद इक्यावन है, इसको जरूर याद रखना। अब हम देखते हैं, ये हमारे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत खत्म हो गए। अब हम देखेंगे मौलिक कर्तव्यों को, ठीक। तो मौलिक कर्तव्यों को भारत के संविधान के भाग फोर ए में रखा गया है। भाग फोर में क्या था? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। भाग तीन में मौलिक अधिकार था। भाग फोर ए में है आपका मौलिक कर्तव्य, ठीक। तो अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत इसको रखा गया है। नीति निर्देशक सिद्धांत कहाँ तक थे? छत्तीस से इक्यावन तक थे। अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्य को रखा गया है। अब देखेंगे मूल संविधान में एक भी मौलिक कर्तव्य नहीं था। अगर ये पूछ लिया गया कि मूल संविधान यानी कि जब संविधान बना था तब मौलिक कर्तव्य था, नहीं था। जब संविधान बना था उसमें मौलिक कर्तव्य नहीं था। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों के आधार पर मौलिक कर्तव्य को संविधान में शामिल किया गया। किसकी समिति की सिफारिश पे? सरदार स्वर्ण सिंह समिति। इसको भी याद रखना है मौलिक कर्तव्य से रिलेटेड। और इसको कब जोड़ा गया? उन बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है, ठीक है। और इसे लिया कहाँ से गया है? सोवियत रूस से लिया गया है इसको। सोवियत रूस के संविधान से लिया गया मौलिक कर्तव्यों की। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्यों की संख्या क्या थी? दस थी। अभी अधिकार, जब मौलिक अधिकार पढ़ रहे थे आप लोग तो बताया गया था प्रारंभ में मौलिक अधिकार कितने थे? सात थे, जिसमें से एक खत्म करके छः बना दिया गया। लेकिन अब मौलिक कर्तव्य की बात है तो प्रारंभ में दस थे, ठीक है ना। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य कितने थे? दस। परंतु बाद में देखिए ये कितना इंपॉर्टेंट है, ये हर जगह आ जाता है। बाद में छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा शिक्षा के अधिकार को ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य बनाया गया, ठीक है। इसको जो है मौलिक अधिकार में भी जोड़ा गया है अनुच्छेद इक्कीस ए के अंतर्गत, और मौलिक कर्तव्य में भी इसको जोड़ दिया गया है कि शिक्षा के अधिकार को ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य बना दिया गया छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। मौलिक कर्तव्य जो होते हैं ये बाध्यकारी नहीं होते हैं, मतलब इसको ला मतलब कि आप फॉलो करो या ना करो, ठीक है ना, ये कोई बाध्यकारी नहीं है। इसके उल्लंघन पर किसी प्रकार के दंड का भी प्रावधान नहीं है, ठीक, आपको कोई दंड नहीं दिया जाएगा अगर आप इन बातों को नहीं मानेंगे तो। वर्तमान में कुल कितने हैं? ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है ना। वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं जो कि निम्नलिखित हैं। कौन कौन से हैं आइए देख लेते हैं। तो ये आपका पहला है संविधान का पालन करना और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना। ये आपका पहला मौलिक कर्तव्य हो गया कि संविधान का पालन करो और उसके जो है राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रगान, इन सब का आदर करो, ठीक है। अब आपका दूसरा क्या है?
स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्श आदर्शों को हृदय में सजोए रखना तथा उसका पालन करना, यानी राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित चीज़ों की इज्जत करना। और आपका तीसरा है आपका भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना। अगला है आपका देश की रक्षा करना तथा आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करना, यानी कि आपको किसी दिन सेना में भर्ती होने के लिए बुलाया जाएगा तो आप जाएंगे। भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का विकास करना, यानी कि सब लोग भाई भाई हैं, इस तरह की भावना का विकास करना, ठीक है। अब आके आपका है भारत की समन्वित संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझना तथा उसका संरक्षण करना, ठीक है। तो भारत की संस्कृति की संस्कृति को समझना और उसका संरक्षण करना। उसके बाद प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना, उसका संवर्धन करना और प्राणी मात्र के लिए दवा दया का भाव रखना, दवा का नहीं दया का भाव रखना। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञानार्जन की भावना का विकास करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना तथा हिंसा से दूर रहना, ठीक है ना, हिंसा नहीं करना है सबको। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों में सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष मतलब बहुत आगे बढ़ने का प्रयास करना तथा राष्ट्र को राष्ट्रीय उपलब्धियों को नई ऊंचाइयों को प्राप्त कर ले जाने की आप अच्छी अच्छे अच्छे काम करो, देश विदेश में ओलंपिक पदक लाओ ताकि जो है राष्ट्र का नाम हो। माता पिता या अभिभावक द्वारा छः से चौदह वर्ष के अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करना, ये अभी अभी बताया गया, कोई ग्यारहवां मौलिक अधिकार जो जोड़ा गया वो है छः से चौदह वर्षों के बच्चों के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करना, ठीक है ना। तो ये हमारा इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। हमारा संविधान वाला टॉपिक आपका ख़त्म हो गया, इसका अगला टॉपिक हम आगे के वीडियो में अध्ययन करेंगे। वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कर दीजिएगा और अपने उन दोस्तों तक भी पहुँचा दीजिएगा जिसको इस वीडियो की ज़रूरत हो, ठीक है ना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।